हेलो भाई लोग, क्या हाल चाल आप लोगों का। तो इस video में हम पढ़ने वाले हैं वेरिएबल के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस video को और समझते हैं variables क्या होते हैं। Variables क्या होते हैं, एक वैल्यू होता है that can change, जो कि बदल सकता है डिपेंडिंग ऑन द कंडीशंस और इंफॉर्मेशंस पास टू द प्रोग्राम। जो हमारे सॉफ्टवेयर होते हैं, एप्लीकेशंस होते हैं, उनके अंदर जो variables होते हैं वो क्या होते हैं, बदल सकते हैं। किसके ऊपर डिपेंड होते हैं, जो भी हम इंफॉर्मेशंस, जो भी हम इनपुट देते हैं उसके अकॉर्डिंग हम variables की वैल्यू को बदल सकते हैं। तो यहाँ वेरिएबल का सिंपल सा मीनिंग है, वेरिएबल एक ऐसे एंटिटी है जिसकी वैल्यू को बदला जा सकता है। आपको सिंपल समझ, समझना है। वेरिएबल का अगर हम एग्जाम्पल देखें तो अगर आपको पता है कि एज, एज क्या है, इंसान की एज बदलती रहती है। आज एक साल होती है, कल दो साल होती है, फिर तीन साल होती है, फिर चार साल होती है, राइट। क्लास की बात करें तो आप पहले फर्स्ट क्लास में होते हो, सेकंड क्लास में होते हो, थर्ड क्लास में होते हो, फोर्थ में होते हो, फिर तो ये क्लास भी चेंज होता रहता है। ये भी एक क्या है, वेरिएबल है। पैसे कमाना आपको पता है, आज हम पाँच हज़ार कमा रहे हैं, कल दस हज़ार कमाएंगे, फिर बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख। तो पैसे कमाने भी क्या होता है, हो सकता है मैं ज़्यादा कमा रहा हूँ, कम कमाऊँ, बट ये भी बदलता रहता है, फिक्स नहीं होता है, कॉन्स्टेंट नहीं होता ये, राइट। वेरिएबल क्या होता है, अगर मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करूं, अभी हम पढ़ रहे थे सिंपल वेरिएबल होता क्या है। अगर मैं Java प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करूं या कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करूं तो उसके अंदर जो variables होते हैं कंटेनर होता है, काइंड ऑफ स्टोरेज होता है। जैसे मान लो आपके पास एक बाल्टी है, बाल्टी कर सकता है, क्या करता है, पानी को स्टोर करता है। वैसे variables क्या करते हैं, वो डेटा को स्टोर करते हैं, ठीक है। किस टाइप के डेटा को स्टोर करते हैं वो डिपेंड करता है कि आप variables को बनाते टाइम कौन सा डेटा टाइप यूज कर रहे हैं या आप कौन से डेटा टाइप के लिए वेरिएबल बना रहे हैं। तो यहाँ पे डेफिनेशन में यही कह रहा है कि variable is a data container that stores the data values during program execution. Variable क्या करता है, वेरिएबल क्या करता है कि कंटेनर होता है जो डेटा को स्टोर कर रख करके रखता है, कब, जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तो, right. Every variable assigned a data type, मतलब क्या है इसका कि कोई भी वेरिएबल आप बनाओगे तो उसके पास कुछ ना कुछ डेटा टाइप होगा। आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये बस एक सिंपल सा थ्योरी है। हम इसको प्रैक्टिकली एग्जाम्पल के साथ समझेंगे और उसको कोड में हम करके भी देखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम वेरिएबल का एक सिंटेक्स देखते हैं बेसिक। अगर हमें अपने प्रोग्राम के अंदर वेरिएबल बनाना हो तो हम किस तरीके से वेरिएबल बनाएंगे, राइट। तो वेरिएबल को बनाने के लिए जैसे आप यहाँ पे देखोगे, सबसे पहले आपको वेरिएबल को डिक्लेयर करना पड़ता है, राइट। तो वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए आपको क्या चाहिए, एक डेटा का टाइप चाहिए, उसके बाद वेरिएबल का नाम चाहिए, ठीक है।
तो डेटा का टाइप अभी हम पढ़ने वाले हैं डिफरेंट टाइप का डेटा। जैसे हमने पढ़ा है कि डेटा डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे कि हमें पता है कि Java में डिफरेंट डेटा टाइप्स अवेलेबल हैं, उनका अपना डिफरेंट पर्पज है। तो आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे हमने एग्जाम्पल में एक इंट रखा हुआ है डेटा टाइप और एज वेरिएबल नेम का यूज कर रहे हैं, राइट। तो इसका मतलब क्या है कि हमें किसी का एज स्टोर करके करके रखना है और वो स्टोर कहाँ होगा, वो एक कंटेनर में होगा। कंटेनर क्या है, वो एज है, जो यहाँ पे हमने एक ये जो एज हमने डिफाइन किया, राइट। और एज किस टाइप का होगा, वो एक इंटीजर होगा, एक नंबर होगा, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। वेरिएबल को हमने डिक्लेयर किया, देखा कैसे डिक्लेयर होता है, उसका सिंटेक्स क्या है। तो मैं आपको बता दूं, वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए जरूरी है कि आप कोई ना कोई एक डेटा टाइप उस वेरिएबल को दीजिए। कोई भी डेटा टाइप आप इंटीजर दे सकते हैं, फ्लोट दे सकते हैं, कैरेक्टर दे सकते हैं, कोई भी डेटा टाइप, जिस टाइप का डेटा आपको स्टोर करके रखना है। ऐसा नहीं कि आप कोई भी डेटा टाइप दे दोगे, जिस टाइप का डेटा आपको स्टोर करना है आप उसी टाइप का डेटा टाइप यहाँ पे वेरिएबल के डिफाइन करते करने के टाइम पे आप दोगे, राइट। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे तो इंट क्या है, इंट एक डेटा टाइप है, राइट। और काउंट क्या है, काउंट वेरिएबल का नाम है। यहाँ पे एक वेरिएबल हमने डिफाइन किया है इंट काउंट, ठीक है, क्लियर है ये। चलता है नेक्स्ट, वेरिएबल को इनिशियलाइज करना। अभी तक हमने क्या किया, वेरिएबल को डिक्लेयर किया, राइट। वेरिएबल को अब हमें इनिशियलाइज करना है। वेरिएबल इनिशियलाइज करने का क्या मतलब है, जब भी हम वेरिएबल में फर्स्ट टाइम वैल्यू देते हैं उसको बोलते हैं वेरिएबल इनिशियलाइज करना। जब भी वेरिएबल में आप फर्स्ट टाइम वैल्यू असाइन करते हैं, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने एक इंटीजर जो है एज नाम की वेरिएबल है जो इंटीजर टाइप का है, उसे मैंने 20 वैल्यू असाइन किया। तो ये क्या है, वेरिएबल को मैं यहाँ पे एज जो वेरिएबल है उसको मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ। जैसे आप देखोगे यहाँ पे कि वेरिएबल डिफाइन करने के लिए हमें डेटा टाइप यूज करना पड़ता है, वेरिएबल करने में यूज करना होता है। उसके बाद असाइनमेंट ऑपरेटर हम यूज करते हैं और देन हम वैल्यू प्रोवाइड कराते हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर इसको आप इक्वल टू भी बोल सकते हो कि हम वैल्यू को असाइन कर रहे हैं, राइट। नेक्स्ट चलते हैं असाइनिंग अ वैल्यू। अगर कोई एक हमारे पास वेरिएबल है, ठीक है, तो उस वेरिएबल में क्या है कि हम वैल्यू को कभी भी असाइन कर सकते हैं। अभी हमने क्या पढ़ा था, वेरिएबल में वैल्यू को इनिशियलाइज करना, बट यहाँ पे हम वेरिएबल में वैल्यू को असाइन कर रहे हैं, राइट। तो चलिए इन सभी चीजों को हम प्रैक्टिकल करके एक एक देखते हैं और समझते हैं कि आखिर ये किस तरीके से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो चलते हैं अपने कोड एडिटर की तरफ, वहां लिखते हैं कोड को, समझते हैं इन सब चीजों को और उसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं, ठीक है।
तो अभी मैंने एक बहुत यहाँ पे बेसिक सा प्रोग्राम बन रखा है जिसमें एक मेन क्लास बना हुआ है, उसके अंदर एक मेन मेथड है। तो आपको पता है कि हम लोग को वेरिएबल को डिफाइन करने के लिए क्या चाहिए, वेरिएबल डेटा टाइप चाहिए और वेरिएबल का नाम चाहिए। तो हमने जैसे डेटा टाइप पढ़ा है, डेटा टाइप अलग अलग टाइप के होते हैं, बहुत सारे डेटा टाइप अवेलेबल हैं Java के अंदर। तो हमें जिस टाइप का डेटा स्टोर करना है हम वही डेटा टाइप यहाँ पे यूज करेंगे। तो मान लो हमें किसी बंदे का एज स्टोर करना है, राइट, तो हम इंटीजर डेटा टाइप यहाँ पे हम यूज करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे इंटीजर डेटा टाइप यूज करने के लिए मैंने इंटीजर लिखा, इंट, उसके बाद वेरिएबल का नाम लिखा जो कि वेरिएबल का नाम एज है, और मैं यहाँ पे क्या किया हूँ, अभी वेरिएबल को डिक्लेयर किया, राइट। अब देखो कि यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर हो चुका है। अब दूसरी चीज हमने क्या पढ़ा था, वेरिएबल में वैल्यू को इनिशियलाइज करना या वेरिएबल इनिशियलाइज करना, ठीक है। तो जब भी मैंने बताया आपको कि जब भी, भी एक वेरिएबल को इनिशियलाइज करने के बाद फर्स्ट टाइम कोई वैल्यू देते हैं तो उसको हम वेरिएबल इनिशियलाइजेशन बोलते हैं। जैसे एज को मैं 20 दे रहा हूं, तो मैंने एज जो नाम का वेरिएबल है उसको 20 एक वैल्यू दिया है। अब इसको मैं प्रिंट कर रहा हूं, ठीक है, तो आप देखोगे कि मेरे को क्या मिलेगा, प्रिंट एल एन एक मेथड होता है system dot out dot print L N, हम लोग उसको यूज करने वाले हैं और उसको यूज करके हम एज की वैल्यू को प्रिंट करने वाले हैं, ठीक है। और इसे मैं रन कर रहा हूँ, तो आप देखोगे तो हमें क्या मिल रहा है, एज क्या मिला 20, राइट। अब आपको क्या करना है, अभी तो हम लोगों ने क्या किया, एज की वैल्यू को इनिशियलाइज किया। अभी मैंने आपको बताया कि जो वेरिएबल है वो क्या होता है, चेंज हो सकता है, राइट। जब चेंज हो सकता है तो चलिए इस वेरिएबल की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं एज की। तो अभी एज क्या है आपका 20, राइट। तो ठीक है, मैं अभी यहाँ पे एज को 20 प्रिंट किया हूँ और मैं नीचे जाके एज की वैल्यू को 30 कर देता हूँ। तो हमारी एज की वैल्यू क्या मिलनी चाहिए, एज की वैल्यू मिलनी चाहिए 30। अगर मैं एज को फिर से प्रिंट कर रहा हूँ तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। पहले एज की वैल्यू क्या प्रिंट हुआ है, यहाँ पर जब हमने प्रिंट किया तो एज की वैल्यू 20 मिली है, राइट। फिर हमने एज की वैल्यू क्या किया, चेंज किया। एज में वैल्यू जो एज नाम की वेरिएबल है उसमें हमने वैल्यू को चेंज करके 30 कर दिया और फिर से हमने एज को प्रिंट किया तो वैल्यू क्या हो गई 30। तो अभी हमने क्या देखा, वेरिएबल को डिक्लेयर करना, वेरिएबल को इनिशियलाइज करना और वेरिएबल में वैल्यू असाइन करना। ये हमने क्या किया है, एक वेरिएबल में वैल्यू असाइन किया है। उसके लिए क्या है, वेरिएबल का नाम हमने यूज किया, इक्वल टू यूज किया, वैल्यू। आपको मैं बता दूं वेरिएबल में वही वैल्यू असाइन होगा जिस टाइप का वो वेरिएबल होगा, यानी कि जिस डेटा टाइप का वो वेरिएबल होगा उसमें वही वैल्यू असाइन होगा, राइट। चलिए अब चलते हैं अपने स्लाइड पे और देखते हैं आगे की टॉपिक।
तो अभी आपने देखा कि वेरिएबल हमने क्या किया, वेरिएबल को वैल्यू असाइन करने के लिए वेरिएबल का नेम चाहिए और असाइनमेंट ऑपरेटर चाहिए इक्वल टू, यानी उसके बाद हम वैल्यू का वैल्यू असाइन कर सकते हैं कोई भी जो जिस टाइप का वेरिएबल हो, राइट। नेक्स्ट देखते हैं। अब मैं बता दूं मल्टीपल Variables अगर आपको बनाना है सेम डेटा टाइप के, तो आपको बार बार डेटा टाइप लिखने की जरूरत नहीं होती है। आप सिंपली कॉमा यूज करके, कॉमा से सेपरेट करके आप Variables को क्या कर सकते हो, मल्टीपल Variables को सेम डेटा टाइप का बना सकते हो। जैसे आप ये सिंटेक्स देखेंगे तो इस सिंटेक्स में क्या है कि पहले हमने डेटा टाइप यूज किया, फिर वेरिएबल का नाम यूज किया, और फिर अगर दूसरा वेरिएबल बनाना है तो आप फिर डेटा टाइप नहीं लिखोगे, आप फिर कॉमा करके दूसरा वेरिएबल का नाम लिख दोगे। फॉर एग्जाम्पल आप देखोगे यहाँ पे तो ये x एक वेरिएबल बनाया इन टाइप का, जिसकी वैल्यू चार दे दिया। फिर मेरे को इन टाइप की दूसरी वेरिएबल चाहिए y, तो हमने क्या किया, इन टाइप के दूसरे वेरिएबल को बनाने के लिए हम वापस से हमने कोई डेटा टाइप नहीं दोबारा से डिफाइन किया, हमने सीधा कॉमा लगाया, दूसरे वेरिएबल का नाम लिखा, उसमें वैल्यू असाइन किया। अब देखो कि ये वेरिएबल वन है और ये वेरिएबल टू है और उसके साथ उसके वैल्यू हमने इनिशियलाइज कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं, आ, इसको प्रैक्टिस करके देखते हैं। उसके पहले आपको मैं बता दूं कि जो Variables होते हैं वो डिफरेंट टाइप के अवेलेबल्स होते हैं। इस video में अभी हम इन डिफरेंट टाइप के वेरिएबल के बारे में नहीं पढ़ेंगे, बस जान जाइए जो वेरिएबल होते हैं डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, लोकल वेरिएबल, इंस्टेंस वेरिएबल और स्टैटिक Variables. इनके बारे में हम आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे पढ़ते जाएंगे। अभी हम इनके बारे में नहीं पढ़ने वाले हैं। अभी हम मल्टीपल वेरिएबल जो हमने पढ़ा है इसके पहले उसको प्रैक्टिकल करके देखते हैं, ठीक है। तो आइए यहाँ पे, तो आपको मैं बता दूं, ये मैं इसको एक बार चेंज कर देता हूं ताकि आप लोग को कोड मिल सके। मैं इसका नाम रख देता हूं वेरिएबल, जो कि ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ लिया है। और मैं एक दूसरा क्लास बनाने जा रहा हूं जिस क्लास के अंदर मल्टीपल, ठीक है, वेरिएबल को हम प्रैक्टिस करेंगे, राइट। तो देखते हैं मल्टीपल वेरिएबल को करके। मैं एक मेन मेथड यहाँ पे बना लेता हूँ। मेन मेथड के अंदर ही आपको पता है कि हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है। और चलते हैं बनाते हैं। एक वेरिएबल मैंने बनाया इंट ए, और एक मेरे को और दूसरी वेरिएबल चाहिए जो इन टाइप का ही चाहिए, तो मैं यहाँ पे बी बना के इसको कॉमा से क्लोज कर सकता हूँ। अभी हमने यहाँ पे वेरिएबल को, मल्टीपल वेरिएबल को डिक्लेयर कर लिया। अब कितने बना सकते हो, सी को भी बना सकते हो यहाँ पे, ठीक। उसके बाद अब हमें इन Variables की वैल्यू को मैंने बताया Variables डिक्लेयर करना होता है। अभी हमने यहाँ पे मल्टीपल वेरिएबल डिक्लेयर किए, मल्टीपल वेरिएबल के वैल्यू को इनिशियलाइज भी कर सकते हैं। तो आइए हम लोग यहाँ पे इस वैल्यू को इनिशियलाइज करते हैं। तो मैंने ए की वैल्यू टेन रख दी, बी की वैल्यू ट्वेल्व रख दी और सी की वैल्यू को रख देते हैं हम थर्टी, राइट। तो क्या हुआ, ए की वैल्यू मिल गई टेन, बी की वैल्यू ट्वेंटी, सी की वैल्यू थर्टी। तीनों को एक ही लाइन में हमने डिक्लेयर किया, उसकी वैल्यू इनिशियलाइज किया। आप देखोगे यहाँ पे तो हम लोगों ने मल्टीपल डेटा टाइप का यूज नहीं किया, एक ही डेटा टाइप यहाँ पे लिखा है और सेम डेटा टाइप के मल्टीपल हमने Variables बनाया, राइट। अब यहाँ पे अगर मैं प्रिंट करूँ तो मैं ए को भी कर सकता हूँ, राइट, मैं दो को भी कर, बी को भी कर सकता हूँ और सी को भी कर सकता हूँ। आप यहाँ पे देखोगे तो ठीक है। आ, मैं आपको बता दूं कि ये अभी हम रन नहीं किए हैं, इसको हम लोग रन कर लेते हैं। अब ये कोड गलत जगह पे बन गया, इसको मैं एक बार सही जगह पे ले आता हूँ। इसको मेरे को एस आर सी फोल्डर के अंदर बनाना था, बट ये गलत जगह बन गया था, ठीक है। अभी ये सही जगह पे है, इसको हम लोग रन कर सकते हैं। आप देखोगे यहाँ पे ए की वैल्यू दस प्रिंट हो गई, बी की वैल्यू ट्वेंटी, सी की थर्टी। ऐसे ही जैसा हमने वहाँ पे वी वेरिएबल के वैल्यू को हमने क्या किया था, चेंज किया था, वैसे हम मल्टीपल Variables के भी वैल्यू को सेम टाइप जैसे नॉर्मल वेरिएबल के वैल्यू को चेंज किया था वैसे इसके चेंज कर सकते हैं। अगर मैं सिर्फ ए की वैल्यू को मैं चेंज करना चाहता हूँ तो ए की वैल्यू को मैं फिफ्टी करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ। आप देखोगे ए की वैल्यू अब मेरे को फिफ्टी मिलेगा, राइट। तो अभी इस video में आप लोगों ने क्या सीखा, Variables क्या होता है, Variables को कैसे डिक्लेयर किया जाता है, कैसे इनिशियलाइज किया जाता है, उसमें वैल्यू कैसे असाइन किया जाता है, राइट। और मल्टीपल अगर वेरिएबल डिफाइन करने हैं सेम डेटा टाइप के, तो आप कैसे मल्टीपल डेटा टाइप या मल्टीपल लाइन को यूज किए बगैर आप एक ही लाइन में कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं। और हमने देखा कि यार वेरिएबल डिफरेंट टाइप के होते हैं, तो उन Variables के उन डिफरेंट टाइप्स के बारे में हम बाद में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि वो हम लोगों को जब भी समझ में आएगी जब हम कुछ दूसरे concepts हैं जिनको हम समझ लेंगे उसके बाद। तो अभी के लिए इस video को यहीं क्लोज करते हैं और मिलते हैं अगली video में।